नमस्कार दोस्तों, aaosikhen channel में आपका स्वागत है। आज हम एक खूबसूरत सा dejain बनाएंगे जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये आप किसी भी project में बना सकते हैं, चाहे gents sweater में, ladies cardigan में, jacket में, कोटी में, बच्चों के sweater में, चाहे किसी भी project में बनाएंगे, ये बहुत ही सुंदर लगेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, हम dejain बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैं 8 के मल्टीपल फंदे चाहिए और 2 फंदा एक्स्ट्रा। तो मैंने सिलाई में 18 फंदे 18 स्टिचेस डाल रखे हैं और 6 लाइन का बॉर्डर बना दिया है। और अब ये dejain का पहला लाइन है और सामने से पहला फंदा स्लिप करेंगे, नेक्स्ट 2 फंदों को आपस में ट्विस्ट कर देंगे। पहला फंदा ऊपर से जाएगा, फिर इन दोनों फंदों को सीधा बुन लेंगे। नेक्स्ट 4 फंदे सीधे, 1 2 3 4। अब अगले 2 फंदों को आपस में ट्विस्ट करेंगे, दूसरा वाला फंदा ऐसे ऊपर से जाएगा, फिर दोनों फंदों को सीधा बुन लेंगे। नेक्स्ट 2 फंदों को आपस में ट्विस्ट करेंगे, पहला फंदा ऊपर से जाएगा, फिर दोनों फंदों को सीधा बुन लेंगे। नेक्स्ट 4 फंदे सीधे। अब नेक्स्ट 2 फंदों को आपस में ट्विस्ट करेंगे, दूसरा वाला फंदा ऊपर से जाएगा और लास्ट के ये तीनों फंदे सीधे बुन लिए जाएंगे। और सेकंड रो और रॉन्ग साइड सभी फंदे उल्टे बना लिए जाएंगे। थर्ड रो और फ्रंट साइड 3 फंदे सीधा बुन ले, पहला फंदा स्लिप कर लें और अगले 2 फंदे सीधे। अब नेक्स्ट 2 फंदों को आपस में ट्विस्ट करेंगे, पहला फंदा ऊपर से जाएगा और दोनों फंदों को सीधा बुन लेंगे। नेक्स्ट 2 फंदों को हम आपस में ट्विस्ट कर लेंगे, दूसरा वाला फंदा ऊपर से जाएगा और इन दोनों को सीधा बुन लेंगे।
बीच में 4 फंदे सीधे, 1 2 3 4। फिर अगले 2 फंदे हम ट्विस्ट करेंगे, पहला फंदा ऊपर से जाएगा, दोनों को सीधा बुन लेंगे। नेक्स्ट 2 फंदे ट्विस्ट करेंगे, दूसरा फंदा ऊपर से जाएगा और फिर इन दोनों को हम आपस में फिर इन्हें हम सीधा बुन लेंगे और फिर शेष सभी फंदे सीधे और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। फिफ्थ रो और फ्रंट साइड 3 फंदा सीधा, पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, 2 फंदा सीधा बुनेंगे और अब फिर अगले 2 फंदे को ट्विस्ट करेंगे, यानी कि दूसरा वाला फंदा अब वापस अपने जगह पे आ जाएगा और दोनों को सीधा बुन लेंगे। नेक्स्ट 2 फंदों को ट्विस्ट करेंगे, पहला फंदा ऊपर से जाएगा, दोनों फंदों को सीधा बुन लेंगे। नेक्स्ट 4 फंदे सीधे, नेक्स्ट 2 फंदों को सीधा ट्विस्ट कर लेंगे, दूसरा वाला फंदा ऊपर से जाएगा और दोनों फंदों को सीधा बुन लेंगे। अगले 2 फंदों को भी हमें ट्विस्ट करना है, पहला फंदा ऊपर से जाएगा। अब सभी फंदों को सीधा बुन लेंगे। अब डिज़ाइन थोड़ा थोड़ा स्पष्ट होना शुरू हो गया है। रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। सेवेंथ रो और फ्रंट साइड पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, फिर दूसरे वाले फंदे को पहले बुनेंगे, फिर पहले फंदे को सीधा, फिर 4 फंदे सीधे, 1 2 3 4। फिर दूसरे वाले फंदे को हम पहले बुनेंगे, फिर पहले वाले फंदे को सीधा, और फिर यहाँ पे पहले दूसरे फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर पहले फंदे को सीधा। इस तरह हमारे फंदे आपस में ट्विस्ट हो जा रहे हैं। फिर 4 फंदे सीधे, अब पहले दूसरे वाले फंदे को बैक लूप से सीधा बुनेंगे, फिर पहले वाले फंदे को सीधा, और लास्ट फंदा एज स्टिच है उसे हम सीधा बुन लेंगे और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। रॉन्ग हर उल्टी सिलाई में सभी फंदे उल्टे ही बुने जाएंगे। नाइन्थ रो और फ्रंट साइड पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, फिर बैक लूप से पहले दूसरा वाला फंदा बुनेंगे सीधा और फिर पहला फंदा सीधा, फिर चार फंदे सीधे, 1 2 3 4। फिर पहले दूसरा वाला फंदा बुनेंगे, फिर पहला फंदा बुनेंगे। नेक्स्ट पहले दूसरा वाला फंदा बुनेंगे बैक लूप से और फिर पहला फंदा बुनेंगे। तो देखिए ये चारों फंदे आपस में ट्विस्ट हो गए। फिर चार फंदे सीधे, 1 2 3 4। फिर अगले दो फंदों को हमें आपस में ट्विस्ट करना है, तो पहले दूसरे वाले फंदे में सामने की तरफ से सीधा बुनेंगे, फिर पहले वाले फंदे में सीधा, और लास्ट फंदा एज स्टिच है उसे हम सीधा बुन लेंगे और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। 11वां लाइन और सामने से 3 फंदा सीधा बुनेंगे। पहला फंदा स्लिप कर लिया, अगला दो फंदा सीधा, फिर दूसरे वाले फंदे को हम बैक लूप से सीधा बुनेंगे, फिर पहले फंदे को सीधा। इस तरह करने से दोनों फंदे आपस में ट्विस्ट हो गए। फिर नेक्स्ट दो फंदों में पहले दूसरे वाले फंदे को फ्रंट लूप से सीधा बुनेंगे, फिर दूसरे वाले फंदे को सीधा। देखिए दोनों फंदे आपस में ट्विस्ट हो गए। फिर चार फंदे सीधे, अब नेक्स्ट दो फंदों को आपस में ट्विस्ट करना है। पहले दूसरे वाले फंदे को बैक लूप से सीधा बना लेना है, फिर पहले वाले फंदे को सीधा। नेक्स्ट दो फंदों को आपस में ट्विस्ट करना है। पहले दूसरे वाले फंदे को फ्रंट लूप से सीधा बनाएंगे, फिर पहले वाले फंदे को सीधा, और लास्ट में तीन फंदा बचा है जिसे हम सीधा बना लेंगे और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। तो देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन बनके तैयार हो गया। डिज़ाइन बहुत ही आसान है, बस हमें फंदों को आपस में ट्विस्ट करना है और एक खूबसूरत सा पैटर्न बनता चला जाएगा। ऐसे बर्फ़ी की तरह एक खूबसूरत सा पैटर्न बनता चला जाएगा। देखिए सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और रॉन्ग साइड से ऐसा। डिज़ाइन आपके सामने है। यदि आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे शेयर कीजिए, आप इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में शेयर कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।